अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Raisa के प्यार से भरी प्यारी सी दुनिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो आजकल मेरे जो दो दिन से व्लॉग जो है लेट हो रहे हैं क्योंकि मेरे पास जो एडिटिंग का ऐप था वो बहुत ज़्यादा मुझे तंग करने लगा है because वो कई बार हैंग हो रहा है, कई बार मैं जो भी एडिट करती हूँ वो डिलीट हो जा रहा है, कई बार क्या हो रहा है जो भी मैं वॉइस ओवर करती हूँ वो हट जा रहा है और जो मैं वॉइस ओवर करती हूँ उसको एकदम फास्ट फॉरवर्ड हो जाता है। कई बार बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और मैं दो तीन दिन से नया ऐप ढूंढ रही हूँ लेकिन मिल ही नहीं रहा है। तो सोचा था आप तक जल्दी से जल्दी से पहुँचाएँ लेकिन होता नहीं। कई बार सोचती हूँ हो, जो सोचती हूँ होता नहीं है। तो अभी डिले तो हो ही गया जैसे तैसे करके। तो मैंने सोचा कि चलो डिले तो डिले लेकिन आप तक पहुंचाना है। तो मैं दो दिन से ढूंढ रही थी कि कोई अच्छा सा ऐप मिल जाए। अगर आपके पास आपको पता है तो प्लीज़ आप भी मुझे बताना कमेंट करके कि कौन सा ऐप अच्छा होगा व्लॉग्स एडिट करने के लिए। तो यहाँ पर मैं मैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही व्लॉग जो एडिट करती हूँ। तो उसके लिए मुझे व्लॉग एडिट करने के लिए कोई अच्छा सा ऐप आप सजेस्ट कीजिएगा। और मैंने बाकी एक ऐप सर्च करके अभी सोचा है कि उसी में एडिट करके आप तक आज किसी भी हाल में ये व्लॉग आप तक जाना चाहिए। तो चलिए इस व्लॉग को एडिट करते हैं और आप तक पहुंचाते हैं, देखेंगे कब तक कहाँ कहाँ तक मैं क्या कर सकती हूँ आपके लिए ज़रूर करूँगी। तो इसके लिए प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा कि मेरे व्लॉग्स लेट हो रहे हैं, डिले हो रहे हैं। तो थोड़ी सी मेरी प्रॉब्लम थी तो उसको समझ लीजिएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं देख रही हूँ दृश्यम मूवी, क्योंकि सैटरडे की दोपहर में हमारा लंच हो गया था। फिर अज़मा के पापा और आपा ने भी बोला था कि दृश्यम मूवी जो है लास्ट में बहुत अच्छी है, इंटरेस्टिंग है। तो मेरा भी मन कर गया, तो मैंने सोचा चलो घर में रखा हुआ था लैपटॉप पे डाउनलोड करके आप अज़मा के पापा ने रखा था, तो मैंने सोचा चलो मैं भी थोड़ा सा इंजॉय कर लेती हूँ। तो वैसे कमेंट में ज़रूर बताना कि दृश्यम टू किस किस ने देखी है मूवी, क्योंकि हमने तो देखी थी वन, और जितना भी मतलब जो पार्ट वन है यानी कि मूवी जो पार्ट वन है वो दृश्यम मूवी जो है कितना भी देख लो, बार बार देखने से भी मन भरता नहीं है और बोर भी नहीं होते हैं, तो हमेशा वो इंटरेस्टिंग ही लगती है। तो इस बार मैंने, मुझे तो ऐसा लगता है, हमारी फैमिली को भी लगता है, तो हम लोग जब भी देखते हैं तो एंजॉय करते हैं उस मूवी को। और इस वाली मूवी को भी मैंने देखा तो मुझे था कि इस पार्ट वन हमने देखा है, पार्ट टू भी देखना चाहिए, तो इसी वजह से मैंने वो देख लिया। और बहुत ही ज़्यादा लास्ट वाला जो पार्ट है ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छा लगा मुझे देखकर। तो आपा ने कहा था, इसी वजह से मैंने देखा। और यहाँ पर मैंने रात में ही बना लिया था गाजर का हलवा, तो यहाँ पर अभी इसको तड़का दे रही हूँ। तो रात में बहुत ज़्यादा मतलब गाजर जो है आज़मा के पापा ज़्यादा लाए थे, क्योंकि मुझे इस बार आपा को भी देना था गाजर का हलवा, तो इसीलिए बना लिया था मैंने रात में ही। बस इसको तड़का देना बाकी रह गया था, मैंने सोचा कि इसको सुबह सुबह में मैं तड़का दे दूँगी, फिर बाद में इसको गर्म करके आपा को भी दे दूँगी। क्यों तो यहाँ पर अभी सुबह के टाइम पे मैंने यहाँ पर पाव भाजी बना रही हूँ। आज संडे है तो मुझे लगा कि आपके साथ थोड़ा सा रेसिपी भी शेयर कर दिए भाजी की।
तो इसी वजह से मैंने एक साइड में चढ़ा दिया है कुकर में जो भाजी चढ़ा मतलब Paw Bhaji के लिए जो वेजिटेबल्स लगते हैं सारे उबलने के लिए रख दिए हैं, कुकर में चढ़ा दिया है और यहाँ पर आपा के लिए एक पतीले में हलवा निकाल रही हूँ ताकि मैं इसको अच्छे से गर्म करके एक टिफ़िन में डालकर आपा को दे दूँ। तो यहाँ पर जितना भी आपा को देना है मैंने वो यहाँ पर गर्म करने के लिए रख दिया। बाकी मैं हमारे लिए भी गर्म करके ही रख दूँगी ताकि जब भी किसी का मन करे अज़मा का या मेरा तो हम लोग दिन भर में खाते रहेंगे। और मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है तो जब भी मुझे भूख लगती है मतलब लंच से पहले, डिनर से पहले, जब खाली टाइम होता है, जब लोग, जब हम लोग फ्रूट खाने का टाइम होता है तो मैं गाजर का हलवा खा लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अभी इसको भी गर्म कर लेते हैं, जो हमारे मतलब हम तीनों के लिए मैं निकाल रही हूँ तो वो भी गर्म कर लिया है मैंने, गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है और यहाँ पर सारे मसाले निकाल के रखे हैं। तो अभी यहाँ पर कुकर में अभी जो सब्ज़ी है वो बन मतलब उबल रही है, अभी इसको सीटी आना बाकी है। जब तक सीटी आ नहीं लेती तब तक मैं यहाँ पर सारे मसालों को तैयार कर लेती हूँ। बस अभी सिर्फ़ और सिर्फ मुझे प्याज और टमाटर काटना है, थोड़ी सी धनिया को कट करना है। तो चलिए थोड़ी देर से मैं मिलती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सारी तैयारी मैंने करके रख ली है। तो यहाँ पर मुझे प्याज, टमाटर और धनिया को कट करना था, वो भी मैंने कट कर लिया है। जो उबालने थे, यानी कि जैसे कि सब्जी जो भी उबालने थे वो भी उबाल के रख लिए। जैसे कि यहाँ पर मटर है, आलू है, गाजर है और जो फ्लावर है वो लिया था मैंने। और इन सबको अच्छे से बहुत ही फाइन और कैप्सिकम भी मैंने इसमें ऐड किया था और बहुत ही फाइन चॉप करने के बाद इसको उबाला है। और इसमें से इतना जो स्टॉक निकला है वेजिटेबल्स का स्टॉक, मैं इसको साइड में रख रही हूँ। अगर रिक्वायरमेंट लगेगी तो मैं इस पानी को ऐड करूँगी, इस स्टॉक को इसमें ऐड करेंगे वरना नहीं करेंगे। तो यहाँ पर सब कुछ रेडी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने ये जो मिक्सचर था इसको, मतलब ये सारी जो वेजेस थे इनको उबलने के बाद अच्छे से मैश कर लिया है एक मैशर लेकर। तो आप इस तरह से पहले से ही इसको मैंने रात में ही कट करके रखा था, तो थोड़ा सा मुझे इजी हो गया क्योंकि ये सारी चीज़ें रात में प्रिपेयर करके आप फ्रिज में रख सकते हैं, सारी जो वेजीज हैं उनको काट के। और यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी धनिया लिया है, एक दो दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के और बहुत ही फाइन चॉप कर लिया है प्याज को। और धनिया को मैंने काट के रख लिया है, थोड़ा सा ज़्यादा लिया है धनिया और प्याज को क्योंकि ऊपर से हम जब खाएंगे तो गार्निश करके खाएंगे तो अच्छा लगता है, इसी वजह से। और यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं, उनको भी फाइन चॉप कर लिया है। और बाकी सारे मसाले तो जैसे कि यहाँ पर देखिए ये है अदरक लहसुन का पेस्ट। और मेरे पास यहाँ पर एवरेस्ट का मुझे मसाला नहीं मिला तो मैंने यहाँ पर सुहाना का ही अभी फ़िलहाल के लिए यूज़ कर रही हूँ। वैसे हम लोग एवरेस्ट का ही यूज़ करते हैं क्योंकि अच्छा होता है मसाला, सुहाना का उतना टेस्ट नहीं देता है बट काम चलाऊ चलता है। तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है, नमक लिया है, यहाँ पर सारे
जो स्पाइसेस हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए जीरा पाउडर मैंने लिया है, धनिया पाउडर लिया है, काली मिर्च का पाउडर लिया है, हल्दी ली है, गरम मसाला लिया है, यह है गरम मसाला और यह है हल्दी। तो यहाँ पर बटर भी मैंने ले लिया है, साइड में आप देख सकते हैं बटर को भी निकाल के रख लिया है और अभी इसका तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है एक पतीला, इसको अभी गैस पर चढ़ा दिया है। अभी यहाँ पर ये जो पतीला है गर्म हो चुका है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑयल। ऑयल आप यहाँ पर दो टेबल स्पून ऐड किया है मैंने, आप जितना चाहे उतना ऐड कर सकते हैं। दो टेबल स्पून ऑयल और साथ में थोड़ा सा बटर, यानी कि एक छोटा टीस्पून के करीब मैंने बटर डाला है, क्योंकि थोड़ा सा ही मैं यूज़ कर रही हूँ, बाद में भी यूज़ होगा। तो बटर आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे तो और अच्छा होगा। तो यहाँ पर दोनों गर्म हो चुके हैं तो मैं प्याज को ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। प्याज यहाँ पर मैं थोड़ी सी निकाल के रखूँगी, बाकी जो प्याज है इसी में डाल देंगे। थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए रख रही हूँ निकाल के, साथ में इसको अच्छे से सॉफ्ट करना है, एकदम गोल्डन ब्राउन होने चाहिए। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं होती तब तक इसको आप पकाते रहिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब बारी आती है इसमें सारे मसाले डालने की, टमाटर को डालने की। तो चलिए टमाटर डाल लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर देखिए चॉप किया हुआ टमाटर मैंने डाल दिया है। एकदम आपके जो टमाटर है ना एकदम बारीक फाइन होने चाहिए, ताकि ये टमाटर जो है ना जल्दी से गल जाते हैं। अगर बारीक फाइन आप चॉप करेंगे तो ये बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो टमाटर को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए मैंने पकने के लिए छोड़ दिया था ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। तो गलने के बाद यहाँ पर ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट तकरीबन एक चम्मच, और उस थो, थोड़ा सा ऊपर से ऐड किया है। और हल्दी को ऐड किया है एक चम्मच, थोड़ा सा यहाँ पर ज़ीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ छोटू सा। और यहाँ पर धनिया पाउडर मैंने ऐड कर दिया, काली मिर्च पाउडर ऐड कर दिया और गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे थोड़ा सा बाद में। पहले इन मसालों को, मुझे ऐसा लग रहा था कि ये मसाले नीचे से लग रहे हैं, मतलब तले में जल ना जाए, इसी वजह से मैंने थोड़ा सा मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी लाल मिर्च पाउडर। और लाल मिर्च पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी चाहें आप खाते हो तीखा उतना ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च और थोड़ी सी ज़्यादा तो नहीं कहूँगी क्योंकि ये तीखा नहीं है, मिर्च पाउडर जो है बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है, थोड़ा सा फीका ही है। तो अभी यहाँ पर देखिए सारे मसाले को मैंने पकने के लिए छोड़ दिया था। अभी मैं डाल रही हूँ इसमें जो मसाला मैंने Paw Bhaji का मसाला सुहाना का लाया था वो ऐड कर दिया और पकने के लिए छोड़ दिया था तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए। जैसे ही इसमें ऑयल ऊपर से सेपरेट होने लगा तो मैंने जो वेजिस को मैश करके रखा था उसको अभी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे इसको।
तो यहाँ पर देखिए जो वेजिटेबल्स का स्टॉक मैंने निकाल के रखा था वो ऐड कर दिया है और अभी इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए इसको धीमी आंच पर पकने के लिए। और जैसे जैसे ये आप थोड़े थोड़े देर के लिए पंद्रह मिनट के लिए तो पकने के लिए छोड़ देंगे, लेकिन बीच बीच में आपको चेक करना होगा नीचे से कहीं लग ना जाए। तो इसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ना होगा क्योंकि इसमें सारे मसाले डले हुए हैं तो सारे मसालों की कच्चापन इसमें से हट जाए। और यहाँ पर मैंने नमक नहीं डाला था क्योंकि जो वेजिटेबल्स मैंने गलाए थे उसमें हल्दी और नमक डालकर ही गलाया था, तो इसी वजह से नहीं डाला था। अभी नमक कम लग रहा था तो मैंने नमक डाल दिया है। थोड़ा सा चख के देखेंगे कि इसमें क्या कम है क्या ज़्यादा है। तो यहाँ पर सब कुछ सही था। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया, और धनिया डालने के बाद इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर देखिए अभी ये जो हमारी Paw Bhaji की भाजी है वो पकने लगी है, अच्छे से पक चुकी है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर धीमी आंच है, इसी वजह से नज़र नहीं आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है दो टेबल स्पून बटर, उसके ऊपर से डाल दिया है धनिया और इसको अच्छे से पकने के लिए वहीं पे छोड़ देंगे। और अभी हम पाँच मिनट के लिए मैंने पकाया होगा ज़्यादा से ज़्यादा। और यहाँ पर देखिए हमारा यमी सा Paw Bhaji जो है बन के तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी बना था, बहुत ही यमी बना था और ज़्यादा मतलब तीखा मैंने नहीं रखा था, इस वजह से अज़मा और हसीना आपा ने भी आराम से खा लिया। तो टेस्टी बना था, सबने कहा, अज़मा के पापा को भी पसंद आया, अज़मा को भी पसंद आया, मुझे भी पसंद आया और हसीना आपा को भी पसंद आया। और हालांकि मैंने पहली बार ही बनाया इसको, आ, मतलब हर बार मुझे आपा ही देते हैं, जब भी वो बनाते हैं तो आपा हमारे लिए ज़रूर देकर भेजते हैं, लेकिन इस बार मुझे लगा कि मैं खुद बना कर देखती हूँ किस तरह से बनता है। तो टेस्टी बना था, मुझे तो अच्छा लगा, सबको अच्छा लगा घर में। तो आपको भी अगर चाहिए तो ये रेसिपी मैंने शेयर कर दी है, आप भी बनाना चाहते हो तो बना लीजिएगा, बहुत टेस्टी बना। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
कि
वो जर्रा पकड़ेगा।
अब भी जा रहे तुम्हें पकाना तो अच्छा है माँ, फ्रेश है।
वो साथ में ठंडी में लाए थे नहीं खाने का ये
हूँ कितने लाया नहीं है उन्होंने रख लेके, हाँ आपा नहीं खाते, हूँ इनको भज्जी बनाने आता नहीं माँ अभी आए नहीं तो कोई ना।
दो नहीं खाते
हूँ
भाजी। तो देखिए आपा ने ये जो सेपू की भाजी है वो देकर भेजी है क्योंकि भाईजान नहीं खा रहे हैं आजकल। भाईजान के लिए सेपू की भाजी जो है मना कर दी गई है। तो हसीना आपा को एक, मुझे एक दे दिया है आपा ने। अभी फरदीन ने लाया था और बहुत ज़्यादा फ्रेश वाली है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Paw Bhaji बनी थी घर में तो इसी वजह से मैंने यहाँ पर ज़्यादा कुछ भी कुकिंग नहीं की है। दोपहर का लंच है ये संडे का तो यहाँ पर मैंने बस चिकन को फ्राई किया, दाल बना दी, चावल बना दिया, बाकी सारे काम मेरे हो गए थे दोपहर के। और गाजर का हलवा तो मैंने कल ही रात में बना दिया था, सुबह में तड़का दे दिया है उसको, और बाकी कुछ भी मैंने तैयार नहीं किया, बस चिकन को फ्राई कर रही हूँ क्योंकि मुझे बिरयानी वगैरह कुछ भी बनाने का मूड नहीं था और थक भी बहुत ज़्यादा गई थी तो इसी वजह से बिल्कुल मन नहीं कर रहा था। और यहाँ पर सारे कपड़े जो है सूखने के लिए डाल दिए, सारा काम हो गया है। बस अभी अज़मा को खाने के लिए देते हैं लंच, उसको देना है मुझे क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, तकरीबन तीन बज रहे थे।
देखिए फ्रेंड्स, मैं अज़मा को देने जा रही हूँ उसका प्लेट और यहाँ पर मैंने भी निकाल लिया है थोड़ा सा गाजर का हलवा ताकि मैं भी इसको एंजॉय कर सकूँ। गाजर का हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे और अज़मा को, अज़मा के पापा भी बहुत शौक़ से खाते हैं, आपा को भी पसंद है, फरीक को भी पसंद है, यानी कि मेरा बड़ा भांजा। तो मैंने आपा को भी देकर भेजा है, अज़मा के पापा लेकर गए हैं सुबह और मैं मैं अभी एंजॉय करूँगी। पहले अज़मा को प्लेट देकर आते हैं क्योंकि उसको बहुत नींद आ रही है और वो अभी उसका फेस देखिए, उसको नींद आ रही है बहुत ज़्यादा नींद में। चल ले। उसको यहीं पर दे देते हूँ, साथ में मैं भी थोड़ा सा गाजर का हलवा एंजॉय कर लेती हूँ। अभी तो गाजर का सीज़न है, मटर और गाजर का, तो गाजर का हलवा जो बनता रहेगा अभी हमारे घर में, तो सीज़न जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक बनता ही रहेगा। तो चलिए मैं इसको एंजॉय कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो Fifa world cup का लास्ट डे था, फिनाले था, आज फाइनल मैच थी, तो यहाँ पर हम सब बैठकर देख रहे थे, सबने एंजॉय किया। बस अज़मा जो थी ना उदास हो गई क्योंकि मुझे और अज़मा के पापा को था कि मेसी ही जीते, अर्जेंटीना ही जीते, लेकिन अज़मा को था कि फ्रांस जीते और अज़मा जो है एम्बापे को सपोर्ट कर रही थी, हम लोग मेसी को सपोर्ट कर रहे थे। तो यहाँ पर मेसी जीत गया और मैच ना इतनी इंटरेस्टिंग थी।
पहले तो अलग ही चल रही थी और बाद में एंडिंग में अलग ही हो गई तो बहुत अच्छा लगा देखकर। मैच तो हम दोनों तीनों ने एंजॉय किया, लेकिन अज़मा थोड़ी सी उदास हो गई क्योंकि वो एम्बापे को सपोर्ट कर रही थी और हम मेसी को कर रहे थे और हम लोग उसको बहुत ज़्यादा चिढ़ा रहे थे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज है मंडे और आज है गोवा का लिबरेशन डे। तो यहाँ पर आज स्कूल जो है अज़मा की छुट्टी है तो मैं भी थोड़ा सा लेट उठी, थोड़ा सा आराम से उठी ताकि थोड़ा सा जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन थोड़ा सा रेस्ट बनता है। तो यहाँ पर ऐसे उठते उठते ना चिड़िया यहाँ पर दिख गई तो मैंने सोचा थोड़ा सा वीडियो में भी इस तरह से उसको कैप्चर ज़रूर कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर अभी तकरीबन बज रहे हैं साढ़े दस तो तो अज़मा का उठने का मन नहीं कर रहा है और मैं उसको बोल रही हूँ कि जल्दी से उठ जाए क्योंकि ब्रेकफास्ट भी करना है तो उठ ही नहीं रही थी। तो चलिए मेरा आज का ये व्लॉग यही तक का था। I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय एंड टेक केयर।